हेलो दोस्तों, वेलकम टू सफलता मंतर आज मैं एक बार फिर से आप सबके लेग नई वीडियो लेकर आया हूँ आज की इस वीडियो में मैंने सामान ग्यान के करन्ट अफेर का एक नया पार्ट तयार किया है जिसमें मैंने 40 कोश्चन्स लिये हैं ये पार्ट 3 है, इसके पहले दो पार्ट में ला चुका हूँ जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग देख सकते हैं तो इस वीडियो में मैंने 40 कोश्चन्स लिये हैं जिनमें मैंने 35 के आंसर बता दिये हैं और 5 कोश्चन ऐसे हैं जिनके आंसर आप लोगों को खुद से ढून कर याद करने हैं और उनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं तो चलिए जुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमाई चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इस तरह के बटन को प्रेस करके आप हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथ ही साथ इसके पास में लोगे वैल आइकन को प्रेस कर दीजिए जिससे कि आपको हमाई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे तो देखते हैं करंट अफेर के ये 40 कोश्चन पहले कोश्चन से देखते हैं आप लोग साथ ही साथ कॉपी पेन लेके बैट जाईए और सभी कोश्चन को याद करते रहे हैं लिखते रही जिससे कि आपको एक ही बार में कोश्चन याद हो जाएं और इस वीडियो को अंत तक देखिए क्योंकि सभी कोश्चन बहुत ही ज़्यादा important है पहला कोश्चन है हाली में किस देश में emergency लागू की गई मालडीव देश में emergency लागू की गई और ये दूसरी बार लागू की गई इसके पहले दो मेहें पहले भी इमर्जेंसी लागू की गई थी और इस बार दुबारां से मालदिव में इमर्जेंसी लागू की गई है याद कर लीजे आप लोग इसका दूसरा कोश्चन है हाली में किस देश ने दुनिया के सबसे छोटे रॉकेट का प्रचेपन किया तो जापान ने दुनिया के सबसे छोटे रॉकेट का प्रचेपन भी पिछले दिनों किया था इसके आद बढ़ते हैं तीसरे कोश्चन पर अभी पिछले दिनों गुजरात के मुख्यमंतरी किसे बनाए गया अभी पिछले दिनों कुजरात में election था जिसमें बीजेपी ने पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई थी तो इसमें बीजे रूपानी को दुबारा मुख्यमंतरी पद के लिए चुना गया है इसके पहले भी पिछली सरकार में बीजे रूपानी ही मुख्यमंतरी थे याद कर लिजे important question है पूछा जा सकता है इसके आद अगले चौथे question पर वड़ते है यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित नाथ ने 23 फरवरी 2018 को किस सहर में दो दिपसी रसोतसप का उदगाटन किया तो 23 फरवरी को मतुरा में रसोतसप का उदगाटन किया यह होली से रिलेटर एक इनोंने फेस्टिवल रखा है इसका फाइब नंबर question है अभी हाली में किस वरिष्ट वालीवूड अभिनेत्री का निधन दुबई में हो गया तो अभी पिछले 24 फरवरी 25 फरवरी को स्री देवी जी का निधन हो गया था जिनका कल ही इंतिम संसकार हुआ है तो याद कर लीजे यह भी अभी latest question है पूछा जा सकता है आप लोग सभी questions को याद करते चलिए सभी basic questions है बिल्कुल और exam में पूछे जाने की संभावना है इसलिए मैंने इन questions को लिया है इसका six number question है जिमनाश्टिक वर्ल्ड कप में व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली महिला भारती खिलाडी का क्या नाम है तो वी अरुना रेड़ी ने व्यक्तिगत पदक जीता है पहली वार जिमनाश्टिक वर्ल्ड कप में इनका नाम वी अरुना रेड़ी है याद कर लीजिए आप लोग इसके बाद seven number question पर बढ़ते हैं भारती क्रिकेट टीम ने दच्छिन अफ्रीका को टी 20 सीरीज में दो एक से हरा दिया इस सीरीज में player of the series की स्खिलाडी को चुना गया तो भूबनेसर कुमार को player of the series चुना गया ये इंड नाम क्या था तो उनका नाम कुमर भाई था इसका नाइन नंबर question जो की बहुत ही important है वी latest का question है इसे तो जरूर आप लोग याद कर लीजे क्योंकि इससे question निश्यत पूछा जाएगा क्या किस देश ने सीथ कालीन ओलंपिक 2018 में सरवाधिक पदक जीते तो नौर्वे ने 39 पदक जीते हैं जो की सबसे जादा है और यह सीथ कालीन ओलंपिक कहां हो रहे थे यह मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूं और इसका अंसर अगर आप लोगों को याद हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं नहीं तो इसका आंसर जरूर याद रखे important question सीथ 2018 में किस भारती खिलाडी ने पुरुसबर्ग का खिताब जीता तो पी कस्यपने पुरुसबर्ग का खिताब जीता अभी ऑस्ट्रियन ओपन हुआ था बैड्मिंटन का 2018 में तो इसे पी कस्यपने जीता जो की बैड्मिंटन के इंडियन प्लेयर हैं और दोस्तों 11 नमबर question पर बढ़ते हैं इसका अंसर आप लोगों को ढून कर देना है याद कर लीजिए राष्टी मतदाता जिवस कम मनाया जाता है इसका आंसर आपको वीडियो के अंत में कमेंट वाक्स में दे देना है वीडियो अंत तक देख लीजिए उसके बाद आप लोग यह पहला question है इस इसके बाद 13 number question पर 21 राष्टी सम्मेलन किस सहर में आयूजित किया रहा है तो हैदराबाद में इक गवर्नेंस पर 21 राष्टी सम्मेलन आयूजित किया रहा है 14 number question वरिष्ट पत्रका निलाम मिस्रा का 24 फरवरी को निधन हो गया वे किस अख़वार में मुख संपादक थे तो वे नेशनल हिराल्ड में मुख्य संपादक के रूप में कार रथ थे और वरिष्ट बहुत ही पुराने पत्रकार निल्या मिस्रा जी जिनका भी निजन हो गया इससे भी कोश्चन पूछा जा सकता है इसके बाद 15 नमबर कोश्चन है प्रधान मंत्री मोधी जी ने कहां से रन फौर नियू इंडिया मेराथन को हरी जंडी दिखाई तो उनने सूरत में दिखाई थी याद कर लीजे आप लोग पूछा जा सकता है कुश्चन इसके बाद 16 नमबर कोश्चन है किस राज ने सकूल में प्रवेस के लिए टीका करान अनिबार कर दिया है किरल राज में स्कूल में अगर आपको प्रवेच चाहिए उसके लिए टीका कराण अनिवार कर दिया गया केरल राज में किया गया आप लोग याद कर लीजिए अच्छे से इसके आद सेवेंटीन नमबर कुश्चन पर वड़ते हैं हाल ही में सुरू हुए भारत इंडोनेसिया सेंड अभ् पार्टी का क्या नाम है कमल कमल हसन ने अभी पिछले दिनों राजनीत में एक ऐलान किया उन्होंने अपनी खुद की पार्टी बनाई है और जो उसका नाम हिंदी में वह प्यूपिल जेश्टिस पार्टी नाम रखा गया इंपॉर्टेंट कोश्चन पूचा सकता है याद बारंग किस राज्य में किया था यह आप लोगों को बताना है इसका डूनना है और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर देना है इसके बाद 20 नंबर कोश्चन है किन सरकार ने बागो गंगा ग्राम परियोजना किस राज्य में शुरू की तो यह उत्तरा खंड में यहां पहला रच्छा विस्विद्याले बनाये जाएगा याद करते चलिए आप लोग साथ में नोट भी करते चलिए इंपॉर्टन कोश्चन है सभी और अभी आने वाली सभी परिक्षाओं में पूछे जाएंगे कोश्चन इससे आपके पांच नंबर कंफर्म हो इसमें यूपी में निवेशक लोग आये थे यूपी में निवेश करने के लिए यूपी सरकार के दोरा ये आवजित की गई थी याद कर लिजिए आप लोग इसका 23 नंबर कुश्चन है विस्वर्यावरण नडहुजार skating त्हीम क्या है तो विस्वर्यावरं के लिए है व यह सेमी हाई स्पीड सुपरफास्ट ट्रेन है इसके बाद 25 नंबर कुशन है किस राज ने मचली ताला भी होज़ना सुरू की तो उड़ीसा में भी मचली ताला भी होज़ना सुरू की गई इसके अगले कुशन्स पर बढ़ते हैं इसके पहले आपको मैं बता दूँ कि आप आप लोग मेरे फ्वी गूरूप से भी जूड़ सकते हों मैं आपको पीडिया फाईल प्रोबाइड कर आता रहता हूं साथ ही साथ और भी अपडेट्स देता रहता हूं अगर आपको आप अभी तक मेरे फवी पेज़ कर दिश्क्रूप से ना जुड़े हो तो उसका लिं का आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से आप लोग उस लिंक पर जाकर सभी पीडिये फाइल डाउनलोड कर सकते हैं विल्कुल फ्री आउप कॉश्ट है इसका 26 नमबर कोश्चन मिस वर्ड 2017 किसे चुना गया तो मानुसी छिलर को मिस वर्ड 2017 चुना गया द्यमी लई नैल पीटर ने द्च टषण अफरीका की रहने वाली है याद कर लिजे आप लोग महराश्ट वमेंस मानुसी छिलर। बोखता हैं इसके 29 नंबर कोच्ट wiem 2017 में असोक चक्र किसे संवानित किया गया तो 2017 में हांगिपन दादा को सवानित किया था इस सहीड हों गए था इनकी पत्नी को यह सौपा गया था हांग पन दादा और अभी पिछले दिनों 26 जवरी यह राज जूदेस की पर्थम ग्रीन युनिवेस्टी की स्थापना करेगा तो पश्च्षिम बंगाल में पर्थम ग्रीन युनिवेस्टी की स्थापना की जाएगी याद कर लीजे आप लोग इसका थर्टी टू नंबर कुश्चन है हाली में जीएश्टी परसने वस्तूं को एक राज से दूसरे राज में ले जाने के लिए किस बिल का को लागू किया तो इसके लिए इवे बिल बनाया गया है याद कर लीजे इवे बिल इस बिल क का नाम है जिसका प्रयोग एक राज से दूसरे राज तक बस्तूं को ले जाने के लिए किया जाएगा दोस्तों इसी के साथ आपको एक कुश्चन का और अंसर देना है यह कोश्चन है दोजार अठारा कॉमन बेल्थ गेम्स कहां आयुजित किये जाएंगे भी चार अप्र के लिए इसके लाद 34 नंबर कॉश्चन पर बढ़ते हैं 2022 में होने वाले कौमन वेल्थ गेम्स की मेजवानी कौन और तो 2012 में जो में वर्मिंगम में हुँगे याद कर लिजे वर्मिंगम में हुँगे और दोस्तों इसके साथ 35 कॉश्चन का आंसर भी आप लोगों को देन आप बढ़ते हैं एगले कोश्चन पर प्रधान मंत्री दौरा सुरू की गई योजना मिसन इंद्रधनुस किसे संबंदित है तो यह बच्चों के टीका करण से संबंदित है मिसन इंद्रधनुस इसका 37 नंबर कोश्चन है वारती मूल की किस महिला को हाल ही में बिटन की सबसे प्रभावसाली अस्वयत महिला के रूप में चुना गया तो इनका नाम है गिना मिलर यह वारती मूल की हैं और अस्वयत महिला जो की सबसे प्रभावसाली हैं बिटन में इनका नाम है गिना मिल कि लोक सबा की पहली महिला महासाचीव के रूप में निक्त किया गया है तो इनका नाम इसन था पहली महिला महासीव में और आज आपको कमेंट बॉक्स में देना है वो है फीफा वृल्ड कप 2018 कहाँ जीत किसी हमें आएंगे इसलिए मैं आपको दे रहा हूं तो आप लोग इन को जरूर याद कर लें सभी इंपोर्टेंट कोशन है बहुत ही जादा इसका आज का अंतिम कोश्चन फोटी कोश्चन है फोटी नमबर कोश्चन है कि भारत का परत्व कच्रा मोहतसाब कहां आयोजित किया गया है तो बहुत की वीडियो में आपके 40 तयार कर दी है इसके पहले भी मैं Current Affair की वीडियो लाच चुका हूँ जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्सिन में मिल जाएगा वहाँ से आप लोग देख सकते हैं और आपको पीडिया फाइल चाहिए तो नीचे डिराइब का लिंक दियागा या वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं साथ में मेरा एफ वी गृूप जोइन कर लीजे और दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करते हैं जिससे कि मुझे पता चलता रहे हैं आप लोग की कैसी त्यारी चल लई है और आपको वीडियो पसंद आ रही है और इन फलता मंतर को अधिक से अधिक संख्या में सब्सक्राइब करते हैं मैं चैनल को थेंक्यू दोस्तों